इस सम्मेलन में शामिल तमाम जो देश हैं जापान हो या फिर आस्ट्रेलिया हो उनके राष्टा ध्यक्षों से उन्होंने मुलाकात भी की है इसके साथी साथ प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी फिलडेलफिया जब पहुँचे तो उन्होंने अमेरिकी राष्टपती जो बाइडन से मुलाकात की और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी और जो बाइडन की बीच दूई पक्षिय वारता हुई जहां ऑस्ट्रेलियाई प्रधान मंतरी और जपानी प्रधान मंतरी से भी आपको बता दे क्वार्ट शिखर सम्मेलन से इतर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने मुलाकात की है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी आपको बता दे की और इसके अलावा आपको बताओं कि प्रधान मंत्री जापान के प्रधान मंत्री फूमियो की शिदा से भी मिले प्रधान मंत्री मोदी ने जापानी प्रधान मंत्री फूमियो की शिदा से मुलाकात की दोनों नेताओं ने भारत जापान सायोग को और गेहरा और मजबूत करने पर चर्चा की प्रधान मंत्री मोदी ने भारत जापान विशेश रणननीतिक और वैश्विक साज़िदारी क आगे बढ़ाने मे प्रधानमंत्री खिष्टा के नेत्रत्व के लिए उन्हें धन्यवाद दिय है तो है एमेरिका के डेलिवर में hotel के बाहर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी के आने के इंतजार में प्रवासी भारतियों की एक सदस तक्षमी ने गाना भी गाकर पिदान मंत्री नरेंद्र मूदी का स्वागत इस किस प्रकार से किया आए आपको नात करें आए वाला आज नी घड़ी ते रड़ी आमणी जीरे धन्य आज नी घड़ी ते रड़ी आमणी हे जी मारो वालो जी आव्यानी वधामनी जी रे वधामनी जी रे दन्य आज नी घडी ते रडी आमनी ए रिद्धी दे सिद्धी दे अश्टनव निधी दे वन्ष मावृधी दे बाकबानी रिदय में ज्यान दे चित में ध्यान दे अभयवर्दान दे शंभुरानी मा दुख को दूर कर सुख भर पूर कर आश संपूर कर दास जानी सजन सोहित दे कुटुम सो प्रित दे जंग मा जीत दे मा भवानी मा जंग मा जीत दे मा भवानी जै जै गर्भी गुजरात भारत माता की जै तो भारतिय प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी जब डेलवेर पहुंचे तो भब स्वागत उनका किया गया एरपोर्ट पर तमाम जो प्रवासी भारतिय वो प्रधान मंत्री की एक जलक पाने के लिए पहुंचे साथिसाथ जिस होटल में प्रधान मंतरी रुके हैं वहाँ भी प्रधान मंतरी के स्वागत के लिए पहुँचे तमाम जो लोग हैं लेकिन भारत, अमेरिका, जापान और आस्ट्रेलिया आपको बता दे की कौड के सदस्य हैं और 2007 में इसका गठन हुआ और 2007 हिंद प्रशांत शेत्र को दवाब मुक्त रखना इसका मकसद है चीन की विस्तारवादी नीतियों का जवाब देने के लिए कौड संगठन का जो है वो गठन किया गया था और हिंद प्रशांत शेत्र के साजा हितों पर हरवर्ष इसमें चर्चा होती है और अमेरिकी राष्ट्रपती जो बाइडन के कारेकाल के बाद से विशेश तोर पर आपको बताओं कि कौड की जो भूमिका है वो ज़्यादा बढ़ती वी नजर आई है और तमाम जो देश हैं इसके वो आपस में रणनीतिक और सेन साजिदारी पर जो है विशेश जोर देते हुए नजर आये हैं और यह संगठन आजब अकल ओस्ट्रेला के प्रधान मंत्री भारत के प्रधान मंत्री और जपान के प्रधान मंत्री के बीच अमेरिका के राष्ट पती मेजबानी कर रहे थे से पूछा गया कि क्या नवंबर के बाद जो है वह यह कौड इसी तरीके से काम करता रहेगा तो उन्हें का इस वे ब्यॉंड नेवंबर यानि यह अमेरिका के हितों के लिए बहुत एहम महत्यपूर्ण है अब आए आपको बताते हैं कि यह जो कौड शिकर सम्मेल हैं जिसमे संगठन के जरिए यूक्रेन और गाजा में शान्ती का समाधान ढूनने की कोशिश जो है वो की जा रही है और क्योंकि इसमें वो चार देश हैं जो की विश्व के सबसे ताकत पर देश है और भारत के प्रदान मंतरिय ने जिस तरीके से हाली में रूस का दोरा किया उसके सब्सक्राइबाद वो यूक्रेन गए और फिर अमेरिका का दोरा यह जो है कही न कहीं से जोड़ कर भी आप देख सकते हैं इसके लावा ग्लोबल साउथ की चिंताओं को दूर करने की कोशिश भी इस कौट शिखर सम्मेलन के एजेंडे का एक हिस्सा रहा कि एंसर पर एहम अमेरिका के संबंदों को नई उचायों पर ले जाने को लेकर प्रतिबद्धता जो है वो जताई गई इसके साथ दो एहम समझोते की उमीद जो है वो भारत को प्रधान मंतरी नरिंद मोदी के इस दोरे से है जहां पहला समझोता हिंद प्रशांत आर्थिक धांचे पर जो कि यह आपको ऑशिया का जिस तरीके से नित्रित्व करने वाला राष्ट्र